मैं पुल्वामा के आतंकी हमले में सहीद जवानों को आदर पुर्वक सद्धांजली अर्पित करता हूँ उन्होंने देश की सेवा करते हुए अपने प्राण न्योचावत दिये है दुख की इस गड़ी में मेरी और हर भारतियों की सम्वेदनाई उनके परिवार के साथ है इस हमले की वज़े से देश में जितना आक्रोश है लोगों का खून खौल रहा है ये मैं भली भाती समझ पा रहा है इस समय जो देश की अपेच्छाएं हैं कुछ कर गुजरने की भावनाएं हैं वो भी स्वाभाविक है हमारे सुरक्षावलों को पूर्ण सतंत्रता दे दी गई है हमें अपने सैनिकों के शौरिय पर उनकी बहदूरी पर पूरा भरोसा है मुझे पूरा भरोसा है कि देश भक्ती के रंग में रंगे लोग सही जानकारियां भी हमारी एजन्सियों तक पहुचाएंगे ताकि आतं को कुछलने में हमारी लड़ाई और तेज हो सके मैं आतं की संगधनों को और उनके सरपरस्तों को कहना चाहता हूँ कि वे बहुत बड़ी गल्ती कर चुके हैं बहुत बड़ी कीमत उनको चुकानी पड़ेगी मैं देश को भरोसा देता हूँ कि हमले के पीछे जो ताकते हैं इस हमले के पीछ जो भी गुनेगार है उन्हें उनके किये की सजा अवश्य मिलेगी जो हमारी आलोचना कर रहे हैं और भावपल है पक्षमें या भी पक्षमें हम सब राजनीतिक छीटा कसी से दूर हैं इस हमले का देश एक जुट होकर के मुकाबला कर रहा है देश एक साथ है देश का एक ही स्वर है और यही विश्व में सुनाई देना चाहिए त्योंकि लड़ाई हम जीतने के लिए लड़ रहे हैं पूरे विश्व में अलग थलग पड़ चुका हमारा पड़ोसी देश अगर यह समझता है कि जिस तरह के कृत्य वो कर रहा है जिस तरह की साजी से रत रहा है उससे भारत में अस्थिर्टा पैदा करने में सपल हो जाएगा तो वो ख्वाब हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दे वो कभी यह नहीं कर पाएगा और नहीं कभी यह होने वाला है इस समय बड़ी आथिक बहाली के दोर से गुजर रहे हमारे पड़ोसी देश को यह भी लगता है वो ऐसी तबाही मचाकर भारत को बढ़ाल कर सकता है उसके यह मंसूबे भी कभी पूरे होने वाले नहीं है वक्त ने सिद्ज कर दिया है कि जिस रास्ते पर वो चले है वो तबाही देखते चले है और हमने जो रास्ता अखत्यार किया है वो तरक्की करता चला जा रहा है 130 करोड हिंदुस्तानी ऐसी हर साजिश ऐसे हर हमले का मुह तोड़ जवाब देगा कई बड़ो देशों ने बहुती सक्त शब्दों में इस आतंग की हमले की निंदा की है और भारत के साथ खड़े होने की भारत को समर्थन की भावना जताई है मैं उन सभी देशों का आभारी हूँ और सभी से आवान करता हूँ कि आतंगबाद के खिलाब सभी मानोतावादी शक्तियों को एक हो करके लड़ना ही होगा मानोतावादी शक्तियों ने एक हो करके आतंगबाद को परास्त करना ही होगा आतंग से लड़ने के लिए जब सभी देश एक मात एक च्वर एक दिशा से चलेंगे तो आतंग मात कुछ पल से जादा नहीं टिक सकता है साथ क्यों पुलवामा हमले के बाद अभी मनस्तिती और माहोर दुख के साथ आकरों से भरा हुआ है ऐसे हमलों का देश डटकन बुखावला करेगा यह देश रुकने वाला नहीं है हमारे वीर शहीदों ने अपने प्राण के आहूती दी है और देश के लिए मर मिटने वाला हर शहीद दो सपनों के लिए जिन्दकी लगाता है पहला देश की सुरक्षा दूसरा देश की समृद्धी मैं सभी वीर शहीदों को उनकी आत्मा को नमन करते हुए उनके आशिरवाद लेते हुए मैं फिर एक बार विस्वाद जताता हूँ कि जिन सब दो सपनों को लेकर के उन्होंने जीवन को आहुद किया है उन सपनों को पूरा करने के लिए हम जीवन का पलपल खपा देंगे समृद्धी के रास्ते को भी हम और अधिक गती दे करके विकास के रास्ते को और अधिक ठाकत दे करके हमारे इन वीर शहीदों की आत्मा को नमन करते हुए आगे बाद